आत्मीय भाइयों एवं बहनों, परम पूज्य गुरुदेव पंडित श्रीराम शर्मा आचार्य श्री के द्वारा सन 1990 के बसंत पर्व पर महाकाल के संदेश के रूप में भविष्य की रीति नीति एवं mahaprayan की घोषणा की गई थी। वर्ष 1988 जनवरी माह के अखंड ज्योति पत्रिका के पृष्ठ संख्या 28 में परम पूज्य गुरुदेव लिखते हैं कि शरीर परिवर्तन की बेला आते ही यूं तो हमें साकार से निराकार होना पड़ेगा, पर क्षण भर में उस स्थिति से अपने को उबार लेंगे और दृश्यमान प्रतीक के रूप में उसी अखंड दीपक की ज्वलंत ज्योति में समा जाएंगे। शरीर के निप्राण होने के उपरांत जो चर्म चक्षुओं से हमें देखना चाहेंगे वे इसी अखंड ज्योति की जलती लौ में हमें देख सकेंगे। हमारी प्रवृत्तियां मरेंगी नहीं, वरन बढ़ चढ़कर अभिनव भूमिका संपन्न करेंगी। मिशन तीर की तरह सनसनाता अपने लक्ष्य की ओर बढ़ेगा। मिशन के भविष्य के संबंध में हर किसी को इसी प्रकार सोचना चाहिए और निराशा जैसे अशुभ चिंतन को पास नहीं फटकने देना चाहिए। 2 जून सन 1990 गायत्री जयंती के दिन गायत्री मंत्र का उच्चारण करते हुए परम पूज्य गुरुदेव ने mahaprayan किया। भाइयों बहनों, परम पूज्य गुरुदेव ने गायत्री जयंती 2 जून को अपना शरीर छोड़ने की घोषणा के पूर्व ही परम वंदनीय माता जी के समक्ष कह गए थे। परम वंदनीय माता जी ने इस अवधि में अपने पर पूरा संतुलन रखा। 2 जून को अपने आराध्य के mahaprayan के बाद करोड़ों बच्चों को हिम्मत बंधाकर 1, 2, 3 एवं 4 अक्टूबर सन 1990 शरद पूर्णिमा के संकल्प श्रद्धांजलि समारोह में उपस्थित 25 लाख परिजनों के माध्यम से जन जन को आश्वस्त कर दिया कि यह दैवी शक्ति द्वारा संचालित मिशन आगे ही आगे बढ़ता चला जाएगा। देव स्थापना का क्रम चलाकर लाखों घरों में आद्य शक्ति गायत्री माता को स्थापित कराया गया। भाइयों बहनों, इस चैनल के माध्यम से हम gurudev mata ji के विचारों को जन जन तक पहुंचाने का कार्य कर रहे हैं। आपसे अनुरोध है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लाइक, कमेंट एवं शेयर भी अवश्य करेंगे। भाइयों बहनों, इसके बाद सन उन्नीस सौ बिरानवे में 6 से 8 जून के बीच shantikunj में विराट शपथ समारोह का आयोजन कर देव संस्कृति का विस्तार करने के लिए लाखों लोगों को संकल्प दिलाया। उन्नीस सौ बिरानवे में ही वंदनीय माता जी द्वारा अश्वमेध यज्ञों के श्रृंखला की घोषणा की गई। उनके द्वारा प्रारंभ कराई गई अश्वमेध श्रृंखला का पहला यज्ञ 8 से 10 नवंबर उन्नीस सौ बिरानवे को जयपुर में हुआ। इस प्रकार 18 अश्वमेध माताजी के मार्गदर्शन में ही संपन्न हुए। इस अश्वमेधिक पुरुषार्थ ने वातावरण परिशोधन, सूक्ष्म जगत के नवनिर्माण एवं सांस्कृतिक वैचारिक क्रांति के नए आयाम प्रस्तुत किए। जन जन में गायत्री और यज्ञ की चेतना का विस्तार किया। क्या कुछ नहीं किया था वंदनीय माता जी के व्यक्तित्व में। आदर्श गृहिणी, वात्सलमयी माँ, उत्कट तपस्विनी, आध्यात्मिक शक्तियों की दिव्य स्रोत, ओजस्वी वक्ता एवं कुशल व्यवस्थापिका आदि न जाने कितने रूपों में वह अपना प्रकाश बांटती बिखेरती रहीं।
उनकी जिस रूप को जिसने भी देखा मंत्रमुग्ध होकर देखता ही रह गया। जिसके हाथ में देश और समाज ने अपनी बागडोर सौंपी है, वे सब भी माताजी के सामाजिक सांस्कृतिक अनुदानों की चर्चा करते नहीं थकते। भाइयों बहनों, चार वर्षों की आराध्य से दूरी की सीमा बंधन वाली परिधि टूट चुकी थी। लगता था कभी भी माताजी अपने आराध्य से जा मिलेंगी। परम पूज्य गुरुदेव जिस समाज यज्ञ में समिधा की तरह जले, उसमें अपनी अंतिम हविष्य की आहुति देती हुई परम वंदनीय माताजी ने भाद्र पक्ष पूर्णिमा 19 सितंबर सन उन्नीस सौ चौरानवे को महालय श्राद्धारंभ की बेला में mahaprayan कर उस विराट ज्योति से एकाकार हो गई। भाइयों बहनों, युग संधि महापुरुष शरण की महापूर्णाहुति दो चरणों में संपन्न की गई। प्रथम कार्तिक पूर्णिमा तीन से सात नवंबर उन्नीस सौ पंचानवे पावन जन्म स्थली आंवलखेड़ा आगरा में एक हजार दो सौ इक्यावन कुंडीय यज्ञ से संपन्न हुई। द्वितीय विराट विभूति ज्ञान यज्ञ लाखों दीपों के माध्यम से दिल्ली में अक्टूबर सन 2000 में संपन्न हुई। कार्तिक पूर्णिमा सात से ग्यारह नवंबर सन 2000 को एक हजार पाँच सौ इक्यावन कुंडीय गायत्री एवं सृजन संकल्प विभूति महायज्ञ के रूप में गंगा की गोद, हिमालय की छाया, shantikunj haridwar में संपन्न हुई। भाइयों बहनों, अंत तक वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। आपके सुखमय उज्जवल भविष्य की कामना gurudev mata ji से करते हैं।